तो चलिए दोस्तों, आज हम बनाते हैं imli ki khattimithi, वो भी बहुत ही इजी तरीके से, अब बहुत ही लजीज। तो देख सकते हैं यहाँ पे बहुत ही ज़बरदस्त बना है और बहुत ही फास्ट बनता है, इसमें ज़्यादा तामझाम नहीं है और ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही स्वादिष्ट होता है ये, बहुत ही मज़े की होती है ये। आप किसी भी समय आप यूज़ कर सकते हैं, खा सकते हैं। आप देख सकते हैं एकदम मस्त बना है। तो इसे बनाने का प्रोसेस हम आपको बताएंगे, वीडियो में लास्ट तक बने रहे हैं। बहुत ही इजी है और आप एक बार बनाएंगे तो बार-बार ज़रूर बनाएंगे। बच्चों को तो बेहद पसंद है और बूढ़ों को सत्तू के साथ खाना बेहद पसंद है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फाइनली जो है हमारा ये रेडी हो चुका है। अब हम चलते हैं आपको आगे का प्रोसेस बताते हैं। तो यहाँ पे इमली ले लिए हैं, जिसका ये गुच्छा जो होता है वो अलग हम निकाल चुके हैं, इसको क्लीन कर चुके हैं। आप देख सकते हैं पूरा इसका बीज जो है फिर इसके अंदर ही है, इसको नहीं निकाले हैं हम। अब हम आपको दिखाते हैं यहाँ पे आगे फ्राई फ्राई पैन दिए हैं, इसमें हम 50 ग्राम से थोड़ा सा कम ही तेल यूज़ करेंगे। इसमें थोड़ा सा आप खाने वाला तेल कोई भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें 50 ग्राम से भी कम तेल है, इसको हीट होने देंगे हम। और जब ये हीट हो जाए तो इसमें आधा चम्मच हम जीरा ले लेंगे, खड़ा जीरा इसमें डाल लेंगे। जब ये ब्राउन हो जाए जीरा हमारा, तो इसमें सूखा लाल मिर्च जो होता है वो हम एक लिए हैं, बस दो टुकड़ों में कट करके इस पर डाल दिए हैं। जब ये ब्राउन हो जाए तो इसमें हम पानी डालेंगे। आपको इसमें एक गिलास पानी डालना है। ये 100 ग्राम है हमारा, ये जो है इमली 100 ग्राम है। और इसमें हम जो पानी डाल रहे हैं वो 250 ग्राम पानी है इसमें, यानी वन गिलास है, वन गिलास में 250 ग्राम आता है पानी, तो वो इसमें डाली है। इसको बॉयल होने के लिए हम इंतज़ार करेंगे। इसमें जब ये बॉयल होने लगे पानी तो इसमें डायरेक्ट हम इमली को डाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इमली को हम इसमें डाल दिए हैं और फाइनली तीन मिनट तक हम इसको पकाएंगे। लास्ट तीन मिनट तक पकाएंगे। देख सकते हैं आप इसमें अच्छा सा पकना शुरू हो चुका है, इसमें अच्छे से बॉयल होना शुरू हो चुका है। इसको हम ढक्कन लगा देंगे और तीन मिनट बाद हम ढक्कन को हटाएंगे और आपको दिखाएंगे कि कैसा हुआ है। और बीच-बीच में आपको देख लेना है हटा करके, ऐसे भी इसका पानी जो है पूरा जलेगा नहीं तीन मिनट में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कि है फिफ्टी परसेंट तक हो चुका है हमारा जो इमली है, फिफ्टी परसेंट तक पूरा अच्छे से पक चुका है। अब हम इसमें क्या करेंगे कि इसको चला लेंगे एक दो बार और चलाने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे शक्कर। तो यहाँ पे देख सकते हैं पानी जो है पूरा फिफ्टी परसेंट तक पक चुका है और इमली जो है वो भी पक चुका है अच्छे से। तो इसमें अब हम शक्कर यूज़ करेंगे। तो इसमें हम ले लेंगे दो सौ ग्राम चीनी जो है दो सौ ग्राम ले लेंगे, क्योंकि सौ ग्राम ये जो है इमली तो ये ज़्यादा खट्टा होता है ना इमली, इसलिए इससे डबल हम कर लेंगे। तो इससे डबल हो जाएगा दो सौ ग्राम इसमें चीनी ऐड कर लेंगे और इसको हम क्या करेंगे कि मिक्स कर लेंगे, चला लेंगे और चलाने के बाद इसको पकने के लिए हम छोड़ देंगे। अब ढक्कन बंद करने की कोई ज़रूरत नहीं है और इसमें से एक चुटकी हम नमक ऐड कर लेंगे। आपको अगर आपके पास काला नमक है तो वो भी यूज़ कर सकते हैं, अगर नहीं है तो जो आप घर पे यूज़ करते हैं नमक वो भी आप एक चुटकी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद मिक्स करके इसको ढक्कन को हम बंद कर लेंगे। तो चलते हैं ढक्कन को बंद कर लेते हैं और फाइनली तीन मिनट तक और हम पकाएंगे। लास्ट तीन मिनट में फाइनली जो है हमारा ये जो खट्टी मीठी है वो तैयार हो जाएगा फाइनली। तो तीन मिनट उधर और तीन मिनट इधर, फाइनली टोटल सात से आठ मिनट तक का समय लगता है पूरा पकने में। यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरा जो चीनी है अच्छे से पकना शुरू हो चुका है और इसमें आपको चलाते रहना है जब तक ये जो है टाइट इसका ये जो पानी है वो मोटा ना बन जाए, ये लस्सी के टाइप के हो जाने दीजिए इसको, क्योंकि ये जो है पूरा ढीला पानी नहीं रखना है इसमें का जो पानी है पूरा मोटा गाढ़ा होना चाहिए। गाढ़ा होगा तभी इसका टेस्ट जो है बहुत ही ज़बरदस्त होगा, टेस्ट इसका पूरा हंड्रेड परसेंट उसी टाइम हो पाएगा। तो यहाँ पे बीच बीच में हमको चला लेना है और देखते रहना है। अभी तो ढीला इसका सालन दिखाई दे रहा है, जो कि सालन इसमें है वो ढीला है, तो इसको अभी हम पकने देंगे और तीन मिनट तक फाइनली हाई फ्लेम कर लेंगे यहाँ पे और तीन मिनट तक फाइनली ये हो जाएगा। क्योंकि सौ ग्राम है, अगर ज़्यादा आप मात्रा में ले रहे हैं तो थोड़ा सा और भी टाइम लग सकता है। तो यहाँ पे जो है फाइनली हमारा जो है बन चुका है, तीन मिनट कंप्लीट हो चुका। अब हम चूल्हा को बंद कर लेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं एकदम गाढ़ा इसका सालन जो है पूरा गाढ़ा हो चुका है। तो फाइनली हम अब चूल्हे से नीचे उतार लेंगे। आप देख सकते हैं पूरा जो है फाइनली पक चुका है, हमारा खट्टी मीठी रेडी हो चुका है। अब हम इसको उतारते हैं और अलग आपको दिखाते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं अब हम निकालते हैं इसको अलग बर्तन में और आपको दिखाते हैं। अगर आपको लग रहा होगा कि ये पतला होगा, चाहिए हम पूरा पका नहीं है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हम चम्मच से आपको निकाल करके दिखाएंगे, ये एकदम मस्त गाढ़ा हो चुका है। तो फाइनली जो है हमारा खट्टी मीठी recipe कंप्लीट हुआ। अब हम निकाल रहे हैं इसको अलग, और आप चाहे तो इसको ज़्यादा यूज़ नहीं करें क्योंकि ये जो खट्टा होता है आप अपने हिसाब से यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि हमें तो ज़्यादा ये नहीं ले पाते हैं, थोड़ा सा ले पाते हैं। तो यहाँ पे हम निकालेंगे और आपको दिखाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं फाइनली जो हमारा खट्टी मीठी recipe बहुत ही मज़ेदार की हुई है। और इसकी एक खूबी और है कि अगर आप एकदम ज़्यादा गाढ़ा कर दे रहे हैं तो वो ठंडा होने के बाद तो ऐसे ही ये गाढ़ा हो जाता है, तो एकदम से आपको गाढ़ा नहीं करना है। आप देख सकते हैं ऐसे बर्तन को हम घुमा रहे हैं तो ये अभी हिल रहा है, मतलब ये पूरा एकदम से टाइट नहीं हुआ है इसका सालन। ये कुछ देर बाद जब ठंडा होगा तो और भी गाढ़ा में आ जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है अब पूरा हंड्रेड परसेंट गाढ़ा हो चुका है ये। और इसको आप स्टॉक करके रख सकते हैं, शीशे की बोतल में रख सकते हैं, तो आप लॉन्ग टाइम एक मंथ डेढ़ मंथ तक फाइनली इसको रख सकते हैं, यानी चालीस पैंतालीस दिन तक आराम से ये सेफ रह सकता है। इसको बना करके रख सकते हैं लोग। आ, इसको ऐसे अचार भी हम बनाने को आपको बताएंगे अगले recipe में, नेक्स्ट वीडियो में हम बताएंगे आपको। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही मज़े की हुई है। तो आप सब कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि कैसा बना है, आप सबको कैसा लगा, और मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर करना मत भूलिएगा दोस्तों। फिर हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नए recipe के साथ, तब तक के लिए बाय दोस्तों। और हाँ, कमेंट आप सब ज़रूर कीजिएगा।